नमश्कार दोस्तों मैं दिनेज संधु आपका अस्ट्रागत करता हूं मेरे इस यूटूब चैनल पे अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे दोस्तों आज की वीडियो के देर हम डिसकस करेंगे कि आप को सेंटर चेंज कैसे करना है हिमाचरपुदेश मौका दिया है कि आप अपने नेटीव प्लेश जो आपका नजदीक की कॉलेज है जो सेंटर नोटिफाई किया है है आप वहां पे अपने पीजी के एक्जाम देश सकते हैं अब आपको सेंटर चेंज कैसे करना है यहां पे बहुत सारे स्टुरेंट्स को दिक्कत आ रही है तो वह सेंटर चेंज हम कैसे कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा तो आप इस वीडियो को देखेगा बहुत इंपोर्टन वीडियो आपके लिए है क्योंकि कोई भी गलती यहां पे नहीं होनी जीए अगर आप पहली बार सेंटर चेंज करते हैं त तो आपको सबसे पहले एक वेबसाइट ओपन करनी है pgexam.hpshimla.in यह वेबसाइट रुहाओ यहां पर यह ओपन हो गई है अब यहां पर आपको थर्ड पर ओप्शन दिख रहा होगा चेंज एक्जाम सेंटर ड्यू टू कुबिट 19 पेंडमिक यहां पर क्लिक करना है अरजिस्टेशन नमबर भरना है उसके बाद आपको समस्टर चूज करना है एक्जाम टाइप में आपको फ्रेश या फिर रिपेर भरना है और सिस्टम के अंदर आपको PG रेगुलर, PG डिरेक्ट या फिर PG आईशिडोल, जन्बरी का बैचा वो आपको यहां पर चूज करन में तो वह PG एकडि आपको यहां पर चूज करना है और पिजिडी जो आईशिडोल है जो आईशिडोल से PG कर रहे हैं जन्बरी के बैच है जहां पर चूज करने है उस चाहिए उ вся प्को एय ऑप्शन चूज करना है और उसके बाद आपको गात को फ्रेंड के उपक्लिक करन एक बात यहां पर ध्यान में रखियेगा कि आप सिर्फ एक यी बारे में free exam center chain कर सकते हैं, दूसरी बार आपको fee pay करनी पड़ेगे exam center chain करने लिए, तो उसके बाद आपको exam center choose करना है और वहां फिर update option के उपर click कर देना है, तो इस तरह से जुहाँ वो आपको exam center change होगा, तो य तक यू और थैंक्स फर वाचिंग